मथुरा के गोवर्धन कस्बे में मंगलवार को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया। योग दिवस के अवसर पर कस्बे के चंद्रा गार्डन, गोवर्धन थाना परिसर और सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पर सैकड़ों की संख्या में लोगों ने योग कर योग गुरुओं से स्वस्थ जीवन जीने की कला सीखी। इस दौरान योगाचार्य धर्म दास महाराज ने बताया कि योग हमारे जीवन में बहुत उपयोगी है। योग एक आध्यात्मिक प्रक्रिया है जिसमें शरीर, मन और आत्मा शुद्ध स्वस्थ जीवन प्रदान करती है। योग खुशहाली और स्वस्थ जीवन शैली प्रदान करता है। यह हमारे ऋषि मुनियों की हजारों साल की तपस्या का फल है और कहा कि निरोगी शरीर ही उत्तम जीवन व्यतीत कर सकता है। गोवर्धन तहसीलदार राजकुमार भास्कर ने योग शिविर के दौरान बताया कि पहली बार देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सत्ताईस सितंबर दो हज़ार चौदह को संयुक्त राष्ट्र महासभा में अपने भाषण के दौरान प्रस्तावित किया था। आज योग दिवस के अवसर पर कस्बे में जगह जगह योग शिविर का आयोजन कर लोगों को योग कर स्वस्थ जीवन जीने की कला सिखा रहे हैं। हर व्यक्ति को प्रतिदिन योग करना चाहिए जिससे शरीर, मन, मस्तिष्क स्वस्थ रहे। और कहा कि पहले वर्षों की अपेक्षा इस वर्ष योग शिविर में लोगों की संख्या अधिक देखी गई है। इससे साफ प्रतीत होता है कि योग के प्रति लोगों का रुझान बढ़ा है। वहीं योग शिविर में आए बुजुर्ग दीनदयाल मित्तल ने बताया कि उनकी उम्र पिछहत्तर वर्ष से ऊपर है, वे प्रतिदिन योगा करते हैं और योग के ही कारण स्वस्थ हैं। कहा कि हर व्यक्ति को प्रतिदिन योग करना चाहिए और जीवन में योग को अन्य आवश्यक वस्तुओं की तरह ही अपनाना चाहिए जिससे जीवन निरोगी और सुखमय गुजर सके। कहा जाता है कि पहला सुख निरोगी काया ही है।
मैं बस यही कहूँगा, चूँकि आज एक अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है और यहाँ एक सबसे खुशी की बात यह है कि आप लोगों के द्वारा और आम लोगों के द्वारा मुझे बताया गया कि यहाँ पे विगत वर्षों की अपेक्षा बहुत बड़ी संख्या में लोग उपस्थित हुए हैं। योग हमारे जीवन में अन्य आवश्यक चीज़ों के साथ शामिल होना चाहिए ताकि हम स्वस्थ रहें, निरोगी रहें और हम दूसरों को भी इसका प्रचार करें ताकि वो भी स्वस्थ रहें और निरोगी रहें।
सर, जैसा कि देखा जाता है कि जो डे होता है उसी दिन इसका ज़्यादा प्रचार प्रसार होता है, मगर आगामी समय में इसको बिल्कुल जनता भूल जाती है। इसके बारे में क्या कहेंगे?
बस यही तो उद्देश्य है इसका अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का, कि सब लोगों को ये जागरूक करना। हम लोग पहले से प्रचार कर रहे हैं, लोगों को बताया भी कि आप योग को अपने जीवन में नियमित उपयोग करिए, नियमित योग करिए ताकि आपको निरोगी रहे, स्वस्थ रहें और आप दूसरों को भी बताइए। ये ऐसा नहीं कि ये केवल एक दिन के लिए है, ये चौ तीन सौ पैंसठ दिन के लिए है ताकि हम स्वस्थ रहें। आप जान रहे हैं कि जब डॉक्टर कहे तब योग शुरू ना करें, हम पहले से योग शुरू करें।
लाभ ये मिलता है कि शरीर में एक स्फूर्ति जगती है, उत्साह जगता है और कार्य क्षमता बढ़ती है।
हेलो, सभी को नमस्कार।
और संदेश ये देना चाहते हैं, ऋषि मुनियों ने जो हमको ये विद्या बताई है, ये प्रतिदिन करनीय विद्या है।
आप को मैं अपना परिचय दे दूं, मैं आपकी तहसील का तहसीलदार हूं, राजकुमार भास्कर मेरा नाम है।
इसको करने से शरीर, मन, बुद्धि सब चुस्त रहते हैं, फुर्तीले रहते हैं, सहन शक्ति बढ़ती है और मनुष्य की कार्य क्षमता बढ़ती है।
और आज इस अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर आप सभी लोग यहाँ उपस्थित हुए और
सबसे बड़ी बात है ये
सर, देखा जा रहा है कि योगा हमारे भारत की देन है, मगर दो हज़ार चौदह के बाद ही इसको आ, वो
इतने मनोयोग से और पूरे अपनी क्षमता के साथ आप लोगों ने योग
प्रकाश में आया है।
प्रकाश में आया है।
किया।
आ, कोई चीज़ जल्दी से प्रकाश में नहीं आती।
इसके लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।
इसमें महात्मा रामदेव रामदेव जी आदि साधु संतों का विशेष योगदान रहा है।
आप आए, इसके लिए आपका धन्यवाद, बारंबार धन्यवाद।
वैसे सदा से योग विद्या चल रही है।
मैं जनप्रतिनिधियों का, जो हमारे जनप्रतिनिधि चेयरमैन साहब यहाँ उपस्थित हुए, अन्य हमारे संभ्रांत जन यहाँ उपस्थित हुए, हमारे भाई यहाँ युवा।
मैं जब छठी कक्षा में पढ़ता था तब से मैं योग करता था। फिर धीरेन्द्र ब्रह्मचारी जी होते थे, एक बहुत बड़े, ऐसे अनेक योगी हुए हैं, लेकिन इसका जो प्रचार का सौभाग्य है ये रामदेव जी को ज़्यादा प्राप्त हुआ। ये भगवान की कृपा होती है, प्रारब्ध होता है ये सब।